आ, ये कहा जाता है कि वो फौज के देश के सच्चे कमांडर इन चीफ थे, उनके सामने वो मार्च पास्ट होगा, झांकियां निकलेगी।
जी।
और इस वक्त प्रधानमंत्री Narendra Modi, एक बार फिर से दर्शकों को बता दूं, जो टोपी पहनी है वो उत्तराखंड में ब्रह्म कमल लगी वो टोपी है। ये राज्य फूल की का दर्जा प्राप्त है ब्रह्म कमल, जो उत्तराखंड में
बिल्कुल
उगता है और इसकी बड़ी मान्यता है, पूजा में इसका बड़ा इस्तेमाल होता है। और जो स्टोल इस वक्त प्रधानमंत्री ने पहना है ये मणिपुर का खास उसका चिन्ह और पहचान है।
बिल्कुल। और ये भी देखिए कि मास्क लगाए हुए हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi. देश को एक बड़ा संदेश यहां से देने की कोशिश की कोरोना का खतरा अभी टला नहीं है, इसलिए मास्क जरूर लगाइए। और परेड में इस बार बहुत कुछ खास होने वाला है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। हम बता दें कि अब तक का सबसे भव्य हवाई प्रदर्शन इस बार परेड में होगा। प्रधानमंत्री Narendra Modi वॉर मेमोरियल से अब रवाना हो चुके हैं और बस अब देखिए, आप ये देखिए डिजिटल बुक में वो अपने कमेंट्स को दर्ज करेंगे और उसके बाद यहां से वो प्रस्थान करेंगे राजपथ के लिए। और इस बार पहली बार ये राष्ट्रीय समर स्मारक की डिजिटल आगंतुक पुस्तिका है जिसमें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi डिजिटल पेन से अपने कमेंट्स लिखते हुए, ये आप देखिए।
ये डिजिटल विजिटर बुक है जिसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi अपना रिमार्क इस वक्त लिख रहे हैं। ये पल उनके लिए खास इसलिए भी है क्योंकि सेंट्रल विस्ता के तहत नए राजपथ पर बहुत शानदार भव्य तस्वीरें हिंदुस्तान को दिखने वाली है। और एक बार फिर से सबको नमन करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi
बिल्कुल रूबिका, और आजादी का जी बिल्कुल आजादी का अमृत महोत्सव है, तो इसीलिए भारतीय वायुसेना, थल सेना और नौसेना के 75 विमान फ्लाई पास्ट करेंगे।
अब उस स्टेज की तरफ पहुंचेंगे। शोभना,
परेड में 5 राफेल एक साथ विनाश फॉर्मेशन के साथ राजपथ पर उड़ान भरेंगे। 17 जगुआर लड़ाकू विमान 75 संख्या के आकार में उड़ान भरेंगे।
तस्वीर शोभना, अद्भुत तस्वीर ये देखिए, नेशनल वॉर मेमोरियल की ये अद्भुत विहंगम दृश्य इस वक्त दर्शक देख रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi का काफिला अब ये देखिए पूरा निकलेगा और राजपथ की तरफ का रुख होगा और वहीं से आप देखिएगा खूबसूरत देश की ताकत और झांकी आपको अलग-अलग अंदाज में नजर आएगी। और ये अब प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी गाड़ी में बैठते हुए,
और मुझे लगता है रूबिका दस बज के तेरह मिनट हो चुके हैं। दस बज के पंद्रह मिनट पर प्रधानमंत्री Narendra Modi को राजपथ पहुंचना है। दस बज के अठारह मिनट पर राष्ट्रपति का आगमन होना है। और जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया कि मिनट टू मिनट ये कार्यक्रम तय होता है। प्रधानमंत्री यहां से निकल चुके हैं। आप देख सकते हैं कार का दरवाजा बंद होते हुए लगभग 2 से 3 मिनट का वक्त लगेगा प्रधानमंत्री को पहुंचते हुए। और जिस खूबसूरत दृश्य का जिक्र रूबिका लगातार कर रही थी वो आपके सामने। और हम बताना चाहते हैं कि हर देश में आज वॉर मेमोरियल वो जगह होती है जहां पर जब भी कोई राष्ट्रनेता या कोई बड़ा डिग्निटरी पहुंचता है तो वो वॉर मेमोरियल पर जाता है। और अब 2019 के बाद से भारत में भी ये राष्ट्रीय समर जो स्मारक है वो तैयार हो चुका है और आज गणतंत्र दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री की वो सीधी तस्वीरें हम आपको वहीं से दिखा रहे हैं। और ये देखिए रूबिका, ये तस्वीरें भी बहुत खास हो जाती हैं। श्रद्धांजलि देने का सिलसिला लगातार जारी, वीरगति को प्राप्त जो सैनिक हुए हैं इस पूरे साल में।
और जैसा शोभना बता रही थी, अब वो तस्वीरें आने लगेंगी जब आपको राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जो है वो दिखेंगे, जब शानदार उनके अंगरक्षक जो हैं उनको उनका इस्तकबाल करने के लिए, उनको अकम्पनी करने के लिए आपको दिखाई देंगे। लेकिन ये प्रधानमंत्री Narendra Modi उस डिजिटल विजिटर बुक में अपने रिमार्क्स डालते हुए, सारे खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नौसेना के जानकार कोमोडोर जीजे सिंह साहब, थल सेना के जानकार मेजर जनरल संजय मेस्टन और वायुसेना के जानकार एयर मार्शल अनिल खोसला साहब। सबसे पहले मैं शुरुआत मेजर जनरल मेस्टन आपसे करना चाहूंगी। ये इस बार की जो तस्वीरें हैं और इस बार की जो भव्यता है वो कैसे बाकी सालों से अलहदा और अलग इस वक्त आपको नजर आ रही है? जनरल मेस्टन।
देखिए इस टाइम रूबी का, का हाँ जी, काफ़ी चीज़ें इस टाइम फ़र्क हैं।
मेरे ख्याल से दस बजे तक का ही था अपना ना।
पहली बात तो आपको पता है कि इस टाइम जो फ्लाई पास्ट है वो 75 एयरक्राफ्ट से करेंगे और बल्कि जो एयरफोर्स से मेरे को बताया गया था कि तकरीबन 100 जहाज़ होंगे जो पार्टिसिपेट करेंगे,
अभी वो बता रहे हैं तो मैं निकल रहा हूँ चलो तो।
हम्म।
लेकिन जो 75 का तो वो जो फ्लाई पास्ट है, और मेरे को ये भी बताया गया कि वो मेघना नदी थी जो बांग्लादेश में थी, तो उसके आधार पे इसका फॉर्मेशन होगा। और दूसरा डकोटा उसके द्वारा वो दिखाया जाएगा जो टंगेल जो एयर ड्रॉप हुआ था, जो 50 इंडिपेंडेंट पैरा ब्रिगेड ने बांग्लादेश में किया था, टंगेल में एयर ड्रॉप किया था, तो उसके बारे में भी वो दर्शाया जाएगा।
हम्म।
मतलब वो एयर ड्रॉप तो नहीं दर्शाया जाएगा, लेकिन एयरक्राफ्ट जो डकोटा जिन्होंने उस समय सेना को
जी।
जनरल, आपको बस कुछ।
उतारा था उस, उससे।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।